जै माकाल मेरा नम समराथ है और आप देख रहे हैं आदित पूरम तो आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं रिजनिंग के बारे में सबसे पहले रिजनिंग में जो important चीज है वो है कि आपको जो है solve करने से पहले ये चीज याद कर लेना है कि किसका value क्या होता जैसे a का value, 1, b का value, 2, c का value, 3 इस तरह से टोटल आपको 26 के 26 लेटर का value याद कर लेना क्योंकि यदि आपको value याद रहेगा तो आपको solve करने में बहुत असानी होगी तो सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि जितना भी value आप इसको 2 बार, 3 बार, 4 बार लिख लें copy में लिखने के साथ सत्क्या करने आप याद कर लें क्योंकि जब आप याद कर लेंगे तो आपका time बहुत बचेगा जब आप इसे solve करेंगे और दीखिए इसको किस तरह से आपको लिखना है आपको इस तरह से लिखना है एक से लेके 13 तक यानि कि A से लेके M तक एक साथ लिख लेना है A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N और M तक ही लिखना है ये 13 तक लिखना है उसके बाद जो है नीचे से यहां लिखना है आपको N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z तो यह देखिए यह आपका एक clockwise हो जाएगा यानि कि सिधा सिधा हो जाएगा ठीक है और जब आपको reverse बोले तो यह anti-clockwise हो जाएगा ठीक है तो Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q इस तरह से जो है हम लोग वापस यह आएगे तो यह हुमारा anti-clockwise हो गया तो इसको जो है आपको लिख लेना है और देखिए जब आप तेरह-तेरह के form में लिखेंगे न तो A के नीचे क्या आता है? Z आता है A के नीचे Z आता है, Z जो है क्या हो गया? A का opposite हो गया B के नीचे क्या आता है? Y आता है, यह इसका opposite हो गया C के नीचे X, C का opposite X हो गया D का opposite W हो गया, E का opposite V हो गया F का opposite U हो गया, G का opposite T हो गया, H, S हो गया और इस सब इसी तरह जो है है जो सब का अपोजीट जो है उसकी नीचे वाला हो जाता है तो आप इसको अच्छे से लिख लें और इसको सिधा सिधा याद कर लें एक बार फॉर्वर्ड वे में और जो है कर रिवर्स वे में दोनों को सिसक ने याद कर लेने के लिए नहीं होत क्या होता है जैड होता है तो यह इस तरह से जो है आपको यह चीज पुरा याद हो जाएगा तो आपको यह चीज नहीं भी पता होगा ना कि A का उल्टा क्या होता है B का उल्टा क्या होता है तो आप निकाल सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं उसके बारे हम आपको बता देते हैं जैसे कि आपको निकालना है Z का उल्टा क्या होता है तो Z यह तो बहुत इजी है वैसे हम याद हो रहेगा आपको कि जैट का उल्टा ए होता है लेकिन निकालने का जो है हम तरीका बता देदें दोनों को जोडने के बाद जो है 27 आजाएगा 1 और 26 को जोड़ेंगे तो कितना आजाएगा abbiamo साज आजाएगा तो हम जो है कोई भी चीज़ें को निकालना हो जैसे कि हमको साथ का निकालना हो ठीक है तो जोड़ने के बाद पता है हमको क्या आता है सत्ताइस आज आता है तो सत्ताइस में हम क्या करेंगे साथ को मैनस करेंगे साथ को मैनस करेंगे तो हमारा क्या ज़ागा 20 आपको यह चीद पता होगा कि 20 में क्या आता है 20 नमर पर हमारा T आता है तो जो है 37 यह जी का उल्टा क्या हो गया T हो गया ऐसे एक दो बार आप इसे近 miraculous करें तो यह आपको जो बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा चलिए आगे चलते हैं हम कुछ छोटे छोटे जो है basic questions को करते हैं क्योंकि question करने से हमें idea आएगा कि किस तरह का question आता है और इसे हम कैसे solve करेंगे तो देखें लिखा हुआ है यदि K I C K को K C I K लिखा जाए तो चलिए इसको पहले हम लोग लिख लिखते हैं K I C K इसको क्या लिखा गया है इसको लिखा गया है K C I K ये लिखा गया है और क्या है M A A N इसको लिखा गया है N A A M इस तरह से दोनों को लिखा गया है तो आप वो पूछ रहा है कि द्याउन से देखना है और देखने के बाद फिर हम conclusion पर पहुंचेंगे कि हम जो है question पूछ क्या रहा है और हमको किस तरह से बनाना है तो सबसे पहले देख लिजी यह जो है के को के थे हैज Ichi Religion रखा हुआ है इसके को भी एज़्टीज रखा हुआ है ठीक है और इसको अब चेंज किया गया है से इसको भी bevor training नहीं रखा है तो इसका मतलब यह pattern हमारा follow नहीं कर रहा है कि एज़ी रखने वाला कम नहीं हो रहा है तो चलिए अब दूसरा पैटर्न देखते हैं कि कभी कभी क्या होता है कि एज़िटीज रख लेता है या एक बढ़ा के या एक घटा के इस तरह से पैटर्न दिया जाता है लेकिन यहां पर देखिए कि इस तरह से इसको क्रॉस मल्टिप्लिकेशन के थूर देखिए कि इसको यहां रखा गया उसके बाद का फिर रखा गया फिर उसके बाद का रखा गया फिर उसके बाद का रखा गया तो इस तरह से हमारा जो है एक pattern बन जाता है यहां भी same pattern follow होता है पहले इसको रखा गया उसके बाद फिर इसको रखा गया फिर इसको रखा गया और last में इसको रखा गया मतलब कि सिर्फ circle को change कर दिया गया है यह जो है इसको as it is रखा गया है लेकिन term देख लिजिए आप फ़ले k रखा गया k के बाद i रखा गया i के बाद c c के बाद k सिर्फ इसको उल्टा करके ले लिया गया है तो अब हमको pattern मिल गया है तो चलिए अब हमको बनाना क्या पूछ रहा है g o o d तो सबसे पहले इसको हम इधर लिख लेते हैं d इसको हम इधर लिख लेते हैं g और फिर इसको लिख लेते हैं o फिर इसको लिख लेते हैं o तो d o o g d o o g तो हमारा तीन नंबर का answer तीन नंबर का option जो है answer हो जाएगा solve हो जाएगा वो गया इस तरह से F का value 6 होता है याद कर लिजिए उसके बाद कता है F o x बराबर दिया हुआ है f o x बराबर हमको कितना दिया हुआ है 45 तो पूछ रहा है l i o n का value क्या होगा तो देखें F का value कितना हो गया 6 o का value कितना होता है 15 होता है आप याद करेंगे यह बहुत असनी से आपको समझ में आ जाएगा और x का value कितना होता है 24 होता है तो जब आप इसको जोड़ेंगे तो यह कितना हो गया 45 तो इस तरह से मतलब कि add करके हमको दिया हुआ है तो इसका भी हमको add करके result निकालना है देखे ल, i, o, n तो l का value कितना होता है 12, l का value कितना हो गया 12 उसके बाद आईए उसमें plus करना है i का value कितना होता है 9, o का value कितना होता है 15, n का value कितना होता है 14 तो जब आप इस सब को add करेंगे तो 5 प्लस 9, 9, 9, 9, 18, 18, plus 2, 20, 20, plus 10, 30, 30, plus 10, 40, 40, plus 10, 50, तो यह total जब आप इसको add करेंगे तो आपको कितना गया 50 आगया 50 जो है अंसर होगी हमारा काफी असान है बस है कि आप इसे practice करें सबसे पहले तो आप जो है A से लेके Z तक का जो भी number है form में उसे याद कर लें किसका value क्या होगा और जब आपको value याद हो जाए उसे दो बा practice हो जाएगी practice होने के बाद जो है फिर आप जैसे जैसे बनाते जाएंगे सवाल वैसे वैसे जो है आपका concept clear होते जाएगा यदि को 63 लिखा जाए और LED को 21 लिखा जाए तो LIGST को क्या लिखा जाएगा same to same सवाल है देखिए इसको करके बताते हैं C O L O R तो C का value हो गया 3, O का value 15, L का value 12, O का value फिर से 15, R का value कितना होता है? आर का value होता है 18 तो जब आप इसको add करेंगे तो 63 हो जाएगा ठीक है? उसी तरह दिया हुआ है L, E, D तो L का value होता है 12, E का value 5, D का value 4, तो 12, 4, 16, 16, 21, already दिया हुआ है value जिसका मतलब है कि सब का digit का value बले लिखा गया उसको फिर add किया गया, add करके जो है दिया गया तो फिर अब हमको क्या कहता है निकालने के लिए? light के बाड़े में कहता है निकालने के लिए light, L का कितना हो गया? L का हो जाता है 12, I का कितना हो गया? 9, और उसके बाद G का कितना हो गया? G का हो गया 7, plus H का कितना हो गया? H का होता है 8, और T का कितना हो गया? T का हो गया 20, त 21 plus 7 28 28 plus 8 36 36 plus 26 यह हमारा 56 जो है आंसर हो गया काफी आसान है तो जैसे जैसे आपको नमबर याद हो जाएगा नमबर याद होने के बाद फिर आप इस पर प्रैक्टिस करेंगे यह जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएगे आपको यह समझ में आते जाएगी इस तरह से देखिए अब दूसरे पेटर्न पर चलते हैं किसी कूट भासा में कानपूर को इतना लिखा जाता है और अलाबाद को इस तरह से लिखा जाता है तो लखनों को क्या लिखा जाएगा चलिए बहुत असन है तो देखिए अब देखिए एल को क्या लिखा गिया है यह आपको कहां से इस दोनों पेटर्न से निकलना है तो देखिए एल को लिखा गिया है ओ यहां से आपको पता इसका जितना भी लेटर है इसमें से मिल जाएगा दोनों पेटर्न को हम देखेंगे दोनों pattern में से हमको क्या होगा कि number मिल जागा बहुत सारे reasoning के questions होते हैं बहुत सारे variety होती है कुछ-कुछ variety हम इसमें कभार करेंगे अगले वीडियो में फिर और भी बहुत सारे questions को कभार करेंगे पता चलते जाएगा आपको किस तरह से एक्जाम में पूछा जाता है तो अब देखिए L का value हमको यहां से पता चल गया ओ गया ठीक है U का value U देखिए कहां है कानपूर में U है U का value हमको X पता चल गया तो OX जो है अभी भी दो में है यह जो है हमारा नहीं होग option यह भी नहीं होगा क्योंकि OX OX नहीं है तो चलिए उसके बाद अगले पर जाते हैं C C कहां पर है C जो है Already C जो है हमारे नहीं तो कानपूर में है नहीं इलहाबाद में है C नहीं है चलिए आगे देखते हैं उसके बाद K K कानपूर में है K का बेल्यू कितना है N तो यहां से हम K का बेल्यू N रख लेंगे ठीक है OX उसके बाद जो है चौथे नमबर पर N आ रहा है तो OX और चौथे नमबर पर N जो है यहां पर हमारा आ रहा है यहां देखी M आ गया M जो है already नहीं होगा क्योंकि हमको पता चल गया है कि K के बदले क्या लिया गया है K के बदले यहां से पता चल रहा है कि K के बदले क्या लिया गया है N लिया गया है तो चुके K के बदले N लिया गया है यानि कि चौथे नमबर पर यहां तीसरा नमबर हमको नहीं पता है सी के बारे में यहां दोनों से हम पेटरन से हमको मिल नहीं रहा है तो हम चौथे पर आगे ओ एक्स और चौथा कुछ भी होगा एज इस उसके बाद तीसरा नमबर पता नहीं चला चौथा नमबर से पता चल गया एन होगा तो जहां पर एम है यह आप्सन भी हमारा एलिमिनेट हो गया तो उसके बाद बच क्या गया यह लाश्ट वला उपसन जो है हमारा आंसर हो जाएगा रिजनिंग में क्या है कि आप जितनों ज्यादा माइंड लगाएंगे उतनों ज्यादा उतनों समझ में आगा और बहुत जल्दी जो है आप रिजर्ट पर पहुंच पहेंगे conclusion निकाल पहेंगे देखिए अगला question कि यदि GOLD को इस तरह से लिखा जाता है तो इसको क्या लिखा जाएगा तो सबसे पहले चलिए आते हैं इसको पहले देख लेते हैं नम्रिंग करके GOLD अब देखिए इसको किस तरह से लिखा गिया है ती इसको 20 लिखा गिया है इसको कितना लिखा गिया है यानि कि 12 लिखा गिया है इसको कितना लिखा गिया है और इसको कितना लिखा गिया है और इसको कितना लिखा गिया है डबलू का वैल्यू कितना होता है 23 होता है तो इस तरह से जो है हम सारा चीज़ इसको लिख लिखने के बाद जो है अब हम देखेंगे कि इसमें किस तरह के pattern को follow किया गया है तो हम आपको बताए थे कि जब ABCD जब starting में ABCD इस तरह से में बताए थे कि लिखा हुआ था और सबका value जो है बोले थे कि वहाँ लिख लेना है आपको इस तरह से जो है आपको जो है पहले ABCD लिख लेना उसके नीचे value लिख लेना कोशिस करना याद कर ले नहीं भी याद हो रहा है starting में तो कोई दिक्कत नहीं है धीरे धीरे जो है समझेंगे उसके पाद जो है यहां से आगे बरेंगे यहां पर जो हमको दिया हुआ है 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 G का opposite जो है T होता है और जो है D का opposite क्या होता है W होती है कैसे पता चला कि हमको opposite form में दोनों को जोडने के बाद 27 हो गया 20 प्लस 7 को जब हम add किये तो हमारा कितना result आया 27 जो कि 20 प्लस 7 को जोडने के बाद 27 result आया इसलिए हमको पता चल गया कि यह opposite form में लखा हुआ है आप किसी को भी जोड के देख सकते हैं जैसे O और L को जोड़ेंगे L और O को जोड़ेंगे ठीक है तो L का value कितना हुए 12 है O का value कितना हुए 15 है दोनों को जोडने के बाद क्या आगिया सकता है हमको पता चल गया कि यह opposite form में है आप भी इसे जब लिखे एक दो बार याद कर लेंगे और उसके बाद फिर फिर देखेंगे तो आपको भी समझ में आएगा यह बहुत ही आसान है तो चलिए अब हमको क्या करना है opposite form में रखना है ठीक है तो c का value कितना होता है c का value 3 होता है तो 37 में 3 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा 37 में 3 घटा देंगे तो क्या हो जाएगा 24 हो जाएगा अब देखे 24 का value आपको पहले याद होगा तब ही तो पता होगा कि हाँवे 24 का value कितना होता है चोब इसका वेल्यू होता है एक्स चोब इसका वेल्यू क्या होता है एक्स अब देखें एक का वेल्यू कितना होता है एक इसका अपोजीट जो अल्रेडी आप एक दो बाट इसको जब देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एक आपोजीट जो है जैड होता है हम डा अंदरय का value होता है O, तो actually जब आप value याद कर लेंगे तो बनाने में बहुत आसान हो जाएगा, M का उल्टा होता है N, तो यह हमारा result हो गया, C, A, L, M को क्या लिखेंगे? X, Z, O, N, तो X, Z, O, N, यह कहां पर है हमारा, यह हमारा जो है, B नंबर के option में है, यह हमारा option जो है, सही हो जाएगा, तो guys, आज का session यहीं पर समामत करते हैं, अगले वीडियो में हम cover करेंगे कि आगे के topic को, यह जो है, आपको कोई भी तरह का doubt होता है, यदि कोई भी questions पूछना है, तो personally जो है, आप samrath air the rate aditipuram.com पे जो है, हमको email कर सकते हैं, email पे हम लोग, यह हमारे पूरे team जो है, आप आप वहाँ पे follow कर सकते हैं, personally यदि हम से कुछ सवाल आपको पूछने हो, या कोई भी doubts की, और यह हमारा channel है, क्या नाम है, आदिति पूरम, इसे like, share and subscribe करें, यदि आपको हमारे video informative लगती है, thank you guys, love you too, jahind.